नमस्कार, स्वागत है आपका Delhi-NCR दिन भर में। आपके साथ मैं हूं मुकेश गुप्ता। ये दिन भर की खबरों पर नजर डालते हैं। शुरुआत करते हैं बुलेटिन की हेडलाइंस के साथ। चीन को लेकर जेपी नड्डा ने राहुल गांधी को घेरा, पूछा झूठ बोलना कब बंद करेगी कांग्रेस। राहुल ने कहा नड्डा मेरे प्रोफेसर नहीं जो उन्हें जवाब दूं। किसान आंदोलन के बीच दिल्ली पुलिस मुख्यालय पहुंचे गृह मंत्री अमित शाह, बोले आंदोलन की चुनौती का धैर्य और साहस से किया पुलिस ने सामना। दिल्ली में आधे से भी कम सरकारी कर्मचारियों ने लगवाया कोरोना का टीका, वैक्सीन न लगवाने के लिए बनाए अजीबोगरीब बहाने। लाल किले में बर्ड फ्लू का खौफ, पंद्रह मृत कौवों में बर्ड फ्लू की पुष्टि के बाद छब्बीस जनवरी तक के लिए Red Fort में नो एंट्री। और सोशल मीडिया पर किसी प्रोडक्ट का रिव्यू देना या शिकायत करना पड़ सकता है महंगा, हैकर्स चुरा सकते हैं आपकी निजी जानकारी, साइबर सेल का अलर्ट। अब खबरें विस्तार से। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की किसानों के आंदोलन से जुड़े मुद्दे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयप्रकाश नड्डा ने कांग्रेस से चीन को लेकर कुछ तीखे सवाल पूछे। हालांकि इन सवालों के जवाब जब राहुल गांधी से उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मांगे गए तो वो नड्डा को लेकर बरसते हुए नजर आए। राहुल गांधी ने कहा कि जेपी नड्डा उनके प्रोफेसर नहीं हैं तो वो उन्हें क्यों जवाब दें।
केंद्र सरकार के लाए कृषि कानूनों के विरोध में कांग्रेस किसानों के समर्थन में खड़ी है। किसानों के मुद्दे पर कांग्रेस ने केंद्र सरकार से आर पार की लड़ाई छेड़ रखी है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने सरकार के विरोध में कमान संभाली हुई है। राहुल गांधी ने आज तीनों कृषि कानूनों के खिलाफ खेती का खून तीन काले कानून नाम से अपनी पार्टी का एक बुकलेट जारी किया। कृषि कानूनों को किसानों के खिलाफ बता केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। किसानों का हक छीनने, कॉरपोरेट मित्रों को फायदा पहुंचाने जैसे आरोप लगाए। राहुल गांधी की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने उनसे कुछ सवाल किए थे। जब राहुल से इन पर जवाब मांगा गया तो राहुल गांधी ने कहा कि वो कौन है, क्या वो मेरे प्रोफेसर हैं जो मैं उन्हें जवाब दूं।
ये क्या ये क्या जेपी नड्डा मेरे प्रोफेसर हैं क्या कि मैं इनको जवाब देता जाऊं कि कौन है ये? क्या ये हिंदुस्तान के प्रोफेसर हैं, टीचर हैं क्या? उनका क्यों जवाब दूं मैं? कौन होते हैं वो? मैं हिंदुस्तान का जवाब देता हूं, किसान का जवाब देता हूं। किसान मुझसे कोई भी सवाल पूछे जवाब दूंगा। और जहां तक एग्रीकल्चरल सिस्टम की रिफॉर्म की बात है, हाँ हमने रिफॉर्म की बात की है, मगर हमने एग्रीकल्चरल सिस्टम को डिस्ट्रॉय करने की बात नहीं की। हमारे किसी भी कानून में यह नहीं लिखा कि किसान जाकर कोर्ट में नहीं जा सकता। हमारे किसा, किसी भी कानून में यह नहीं लिखा कि मंडी को हम खत्म कर देंगे, नष्ट कर देंगे। हमारे किसी भी कानून में नहीं लिखा कि हम मतलब एक दो लोगों को पूरे हिंदुस्तान का अनाज स्टोर करने देंगे। कोई भी हमारा किसान, कोई भी ऐसा कानून नहीं है।
दरअसल राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने राहुल गांधी और कांग्रेस को देश की जनता और किसानों को भ्रमित करने का आरोप लगाते हुए कुछ सवाल पूछे थे। नड्डा ने राहुल गांधी से सोशल मीडिया के जरिए दर्जनों सवाल पूछे थे, जिनमें से कुछ अहम सवाल ये हैं। कांग्रेस किसानों को उकसाना और बहकाने का काम कब बंद करेगी? यूपीए सरकार द्वारा स्वामीनाथन रिपोर्ट को क्यों रोका गया और एम एस पी को लागू क्यों नहीं किया गया था? राहुल, उनका राजवंश और कांग्रेस चीन पर झूठ बोलना कब छोड़ेंगे? अरुणाचल प्रदेश के एक हिस्से समेत हजारों किलोमीटर जमीन चीन को किसी और ने नहीं बल्कि पंडित नेहरू ने गिफ्ट कर दी थी। क्या राहुल इससे इनकार कर सकते हैं? क्या राहुल चीन और वहां की कम्युनिस्ट पार्टी के साथ कांग्रेस के एम ओ यू को रद्द करने की मंशा रखते हैं? क्या राहुल अपने पारिवारिक ट्रस्ट को चीन से मिले दान को लौटाना चाहते हैं? आपको बता दें कि किसानों के मुद्दे पर राहुल गांधी केंद्र सरकार पर हमलावर नजर आ रहे हैं। कॉर्पोरेट घरानों को फायदा पहुंचाने का आरोप लगाते हुए कृषि कानूनों का विरोध कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ किसान भी इस मुद्दे पर सरकार के सामने झुकने को तैयार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की ओर से कमेटी बनाए जाने के बाद भी ये मुद्दा फिलहाल सुलझता नजर नहीं आ रहा है। पंजाब केसरी ग्रुप के लिए संगीता सिंह की रिपोर्ट, दिल्ली।
किसान आंदोलन को लेकर दिल्ली पुलिस को अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है। इसी बीच देश के गृह मंत्री अमित शाह दिल्ली पुलिस मुख्यालय पहुंचे। अमित शाह ने दिल्ली पुलिस के कार्यप्रणाली की तारीफ करते हुए कहा है कि कोरोना काल, दिल्ली दंगों और अब किसान आंदोलन के बीच जिस तरह से दिल्ली पुलिस ने सूझबूझ और धैर्य का परिचय दिया है वो वाकई काबिले तारीफ है। आइए आपको सुनवाते हैं क्या कुछ कहा अमित शाह ने और किस तरह से दिल्ली पुलिस को लेकर गृह मंत्री अमित शाह पूरी तरह से संतुष्ट नजर आए।
दो हज़ार बीस का साल पूरी दुनिया के लिए अनेक चुनौतियां लेकर आया, भारत के लिए भी लाया और दिल्ली के क्षेत्र के लिए भी लाया। मगर मुझे कहते हुए बहुत संतोष और गर्व दोनों हो रहा है कि चुनौतीपूर्ण वर्ष में दिल्ली पुलिस अपनी सभी परीक्षाएं जितनी भी ईश्वर ने भेजी, इसमें सर्वोत्तम गुण के साथ उत्तीर्ण होकर जनता के साथ खड़ी है।
चाहे उत्तर पूर्वी दिल्ली के दंगे हो, चाहे लॉकडाउन हो, लॉकडाउन खोलने की प्रक्रिया हो, प्रवासी मजदूरों को अपने वतन में वापिस जाने के लिए एक साथ सबने जो प्रयास किया, इसकी चुनौती खड़ी हुई, वो चुनौती हो, या अभी किसान आंदोलन चल रहा है, इसमें भी शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन के साथ, आंदोलनकारियों के साथ चर्चा कर कर समन्वय स्थापित करना हो, ये हर चुनौती का सामना दिल्ली पुलिस ने बखूबी किया है। और मैं इसलिए पुलिस आयुक्त श्रीवास्तव के नेतृत्व में जो दिल्ली पुलिस के अंतिम कांस्टेबल तक की पूरी की पूरी टीम को हृदय से बधाई और साधुवाद भी देना चाहता हूं।
देश कोरोना के खिलाफ जंग में अब निर्णायक मोड़ पर पहुंच चुका है। देश के अलग अलग राज्यों में इन दिनों कोविड वैक्सीनेशन प्रोग्राम चलाया जा रहा है। सबसे पहले फ्रंटलाइन वर्कर्स को कोविड वैक्सीनेशन दिया जा रहा है, लेकिन इसी बीच देश की राजधानी दिल्ली से एक चौंकाने वाली खबर आई है। आपको बता दें कि दिल्ली के अलग अलग इक्यासी केंद्रों पर करीब आठ हजार से ज़्यादा कर्मचारियों को कोविड का टीका लगाना था, लेकिन कर्मचारी पहुंचे महज साढ़े तीन हजार के लगभग। जब इन कर्मचारियों से सेंटर पर ना पहुंचने की वजह जानी गई तो देखिए किस तरह से अजीबोगरीब बयान दिए गए इन कर्मचारियों की तरफ से।
कोरोना के खिलाफ निर्णायक जंग में टीकाकरण के दूसरे दिन दिल्ली में महज तीन हजार पाँच सौ अट्ठानवे कर्मचारियों ने ही टीका लगवाया। ये टीका करीब इक्यासी केंद्रों पर आठ हजार एक सौ छत्तीस कोरोना योद्धाओं को लगना था, लेकिन सिर्फ साढ़े तीन हजार कर्मचारियों ने ही ये टीका लगवाया। जी हां, बताया जा रहा है कि लोग अलग-अलग बहाने देकर टीका लगवाने से बच रहे हैं। कुछ कर्मचारियों का कहना है कि वो शहर से बाहर हैं, तो कुछ ने दूसरी बीमारियों का बहाना बनाया। किसी ने कहा कि उनकी नाइट ड्यूटी है, तो किसी ने कुछ और ही बहाना बनाया। और सबसे खराब हालात तो एम्स और सफदरजंग के हैं, जहां पर मात्र अट्ठाईस लोगों का ही वैक्सीनेशन हुआ। बता दें, दिल्ली में कोवैक्सीन के जरिए होने वाले वैक्सीनेशन करने वाले छह सेंटरों में मात्र दो सौ उनतालीस वैक्सीनेशन हुए, जिसमें सबसे कम इन दोनों अस्पतालों में ही हुए। हालांकि पहले दिन की तुलना में दूसरे दिन पूरी दिल्ली में वैक्सीनेशन कम हुआ। वहीं एल एन जे पी में पहले दिन बत्तीस तो दूसरे दिन सिर्फ बारह ही वैक्सीनेशन हो पाए।
दरअसल अभी फोन के जरिए रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद ही वैक्सीनेशन हो पा रहा है। ऐसे में लोग अलग-अलग बहाने बनाकर इससे बचना चाहते हैं। कोई कहता है कि वो शहर से बाहर है तो कोई नाइट ड्यूटी का बहाना बनाता है। हेल्थ केयर वर्करों के डर की वजह से ही वैक्सीनेशन कम हो पा रहा है। बहरहाल लोगों के मन में वैक्सीन को लेकर अभी शंका भी है और डर भी है, लेकिन सरकार धीरे-धीरे सभी के मन से ये डर निकालना चाहती है और लोगों को विश्वास दिलाना चाहती है कि ये वैक्सीनेशन पूरी तरह सुरक्षित है। देखना अब ये होगा कि आगे किस गति से टीकाकरण होता है। Bureau report, Punjab Kesari group, Delhi.
एक तरफ कोरोना वायरस तो दूसरी तरफ बर्ड फ्लू ने भी देश के अलग अलग राज्यों में इन दिनों दहशत मचा रखी है। देश की राजधानी दिल्ली के लाल किले में पंद्रह मृत कौवों का सैंपल पॉजिटिव आया है। मतलब साफ है कि इन कौवों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हो गई है। कौवों में बर्ड फ्लू की पुष्टि होने के बाद प्रशासन ने लाल किले को एहतियात के तौर पर छब्बीस जनवरी तक के लिए आम दर्शकों के लिए बंद कर दिया है। पेश है एक खास रिपोर्ट।
एक तरफ कोरोना वायरस तो दूसरी तरफ बर्ड फ्लू ने दिल्ली में दहशत फैला रखी है। अब दिल्ली के लाल किला में करीब एक हफ्ते पहले मृत पाए गए पंद्रह कौवों के सैंपल में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है, जिसके चलते लाल किले को आम लोगों की आवाजाही के लिए बंद कर दिया गया है। जी हां, करीब एक हफ्ते पहले लाल किला परिसर में पंद्रह कौवे मृत पाए गए थे, जिनको टेस्टिंग के लिए जलंधर और फिर भोपाल भेजा गया था, जहां एनिमल हस्बेंड्री विभाग ने उनमें बर्ड फ्लू की पुष्टि कर दी, जिसके बाद एनिमल हस्बेंड्री विभाग ने लाल किले को आम लोगों की आवाजाही के लिए बंद करने के निर्देश दिए हैं। और अब लाल किले में आम लोगों की एंट्री आज से यानी उन्नीस जनवरी से छब्बीस जनवरी तक बंद रहेगी। वैसे तो हर साल बाईस जनवरी से छब्बीस जनवरी तक लाल किले को बंद किया जाता है, लेकिन बर्ड फ्लू की पुष्टि होने के बाद इसे पहले ही बंद कर दिया गया है। इससे पहले दिल्ली के चिड़ियाघर में बर्ड फ्लू का पहला मामला सामने आया था। दिल्ली के चिड़ियाघर में एक मृत ब्राउन फिश उल्लू में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई थी, जिसके बाद चिड़ियाघर को भी आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया था। वहीं जंतर मंतर पर छह कौवों की मौत के बाद उनके सैंपल को जांच के लिए भेजा गया था, लेकिन उनमें बर्ड फ्लू की पुष्टि नहीं हुई थी। हालांकि संजय झील पार्क और साउथ दिल्ली का द्वारका सेक्टर नौ पार्क भी बर्ड फ्लू की वजह से बंद किया जा चुका है। हालांकि गाजीपुर मुर्गा मंडी में भेजे गए रैंडम सैंपल नेगेटिव आए हैं और इसीलिए मंडी खोली हुई है। Bureau report, Punjab Kesari group, Delhi.
अगर आप Twitter, Facebook या किसी दूसरे सोशल मीडिया ऐप पर किसी प्रोडक्ट की शिकायत करते हैं या उसको लेकर कोई भी रिव्यू देते हैं तो ये आपके लिए भारी पड़ सकता है। जी हाँ, दिल्ली पुलिस की साइबर सेल की माने तो आपके रिव्यू की आउट में कुछ लोग आपको रिप्लाई कर सकते हैं और रिप्लाई के बाद वो आपकी बैंक डिटेल तक पहुंच सकते हैं। ऐसे में आपको बड़ा चुनावी हैकर्स लगा सकते हैं। दिल्ली पुलिस की साइबर सेल ने सोशल मीडिया पर किसी भी प्रोडक्ट के रिव्यू देते हुए या शिकायत करते हुए सावधानी बरतने की सलाह दी है।
सोशल मीडिया का इस्तेमाल सभी करते हैं। Facebook से लेकर Twitter तक हम सभी ने इन प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल कई चीज़ों के लिए किया है। उन्हीं में से एक वजह है प्रोडक्ट्स का रिव्यू देना। कई बार हम सभी किसी प्रोडक्ट का रिव्यू देने के लिए प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप भी इन्हीं में से एक हैं तो आपके लिए एक चेतावनी जारी की गई है। खराब प्रोडक्ट या किसी सर्विस के बारे में सार्वजनिक मंचों पर या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आप लिख रहे हैं तो दिल्ली पुलिस ने उसके लिए चेतावनी जारी की है। दरअसल Twitter जैसे प्लेटफॉर्म पर अपनी शिकायतें पोस्ट कर व्यक्ति फ्रॉडस्टर्स को आकर्षित करता है। ये स्कैमर्स यूजर्स को कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव बनकर कॉल करते हैं और उनसे उनकी निजी डिटेल्स मांगते हैं। इससे न केवल यूजर्स की मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस जैसी जानकारी लीक होती है, बल्कि उनके पैसे भी चुराए जा सकते हैं। दिल्ली पुलिस के साइबर क्राइम सेल ने Twitter के जरिए नागरिकों को इस साइबर क्राइम के खिलाफ चेताया है। साइबर क्राइम के डी सी पी ने Twitter पर पोस्ट करके लिखा, धोखाधड़ी की चेतावनी, क्या आप सार्वजनिक मंचों पर अपनी शिकायतें पोस्ट करते हैं? अगर आप वॉलेट, बैंक ऐप्स, एयरलाइंस आदि के मामले में किसी भी मुद्दे पर अपनी शिकायतें Twitter पर पोस्ट करते हैं तो ये फ्रॉडस्टर्स को आकर्षित करता है। इसके जरिए किसी शिकायत फोरम या किसी सार्वजनिक मंच का हवाला देकर कोई भी कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव आपको कॉल कर आपकी निजी जानकारी हासिल कर सकता है। आपको बता दें कि इस बारे में राज्य पुलिस ने सुझाव भी शेयर किया है कि यूजर्स को इन स्कैम से कैसे बचना चाहिए। पुलिस ने कहा कि किसी को शिकायत करने के लिए संबंधित कंपनी की आधिकारिक ईमेल I D का ही इस्तेमाल करना चाहिए। वहीं आप कस्टमर केयर सर्विस के नंबर पर कॉल करके भी शिकायत कर सकते हैं। इस पोस्ट में ये चेतावनी जारी की गई है कि कोई भी बैंक या वॉलेट या एयरलाइन कंपनी किसी यूजर के वित्तीय क्रेडेंशियल्स को रिफंड करने के लिए नहीं कहता है। साथ ही इनके द्वारा यूजर्स से उनका A T M pin, O T P या पासवर्ड शेयर करने के लिए भी नहीं कहा जाता है। तो सावधान रहें, सतर्क रहें। पंजाब केसरी ग्रुप, नई दिल्ली।
Delhi-NCR की तमाम खबरों से जुड़े इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।